हेलो एवरीवन, तो आज चलिए बनाते हैं बहुत ही टेस्टी सर्दियों स्पेशल गुड़ और तिल मूंगफली की चिक्की, जिसे बनाना बहुत आसान है और सर्दियों में आप ज़रूर खाएं, बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो चलिए बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने ले लिया है एक कटोरी तिल, सफ़ेद तिल है, फिर इसी के साथ मूंगफली ले लिए हैं। तिल बहुत ही फ़ायदा करता है, साथ में मूंगफली भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है सेहत के लिए। हमने तिल को क्वांटिटी ज़्यादा रखा है, यानी एक बड़, बड़ी कटोरी हमने तिल लिया है तो छोटी कटोरी एक कटोरी हमने यहाँ पे मूंगफली ले लिया है। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले गैस पे कढ़ाई चढ़ाएंगे। मीडियम फ्लेम में हमें मूंगफली को रोस्ट कर लेना है। बहुत टाइम नहीं लगता है मूंगफली को भूनने में, आ, बस इसका जो कच्चापन निकल जाए इतना ही हमें इसको रोस्ट करना है। तो ये देखिए मूंगफली हमारी कुक हो गई है, थोड़ा सा हम और इसे कुक कर लेंगे। फ्लेम को यहाँ पर हम मीडियम रखेंगे और ये रेसिपी कोई भी बना सकता है, बैचलर है या बिगनर है, जो भी है, बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और बिना किसी चाशनी चीनी वगैरह से हम नहीं बनाएंगे। गुड़ की चाशनी से बहुत ही अच्छी तैयार करेंगे ये रेसिपी और ठंडियों में बहुत ही फ़ायदा करता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमने निकाल लिया है तिल को, इसी के साथ इसी में हम ऐड कर देंगे मूंगफली। मूंगफली को भी हमें भून लेना है। तो फ्लेम को यहाँ मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम में मूंगफली को भूनेंगे, जैसे हम नॉर्मल मूंगफली भूनते हैं, इसका छिलका निकल जाए तब तक हमें भूनना है। तो मूंगफली भी हमारी रोस्ट हो गई है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे इस तरह से और इसे गरम-गरम में इसके हमारे हमें छिकले निकालने हैं। तो एक इस तरह से टॉवल लें, टॉवल में इस तरह से पूरे मूंगफली को ऐड कर दें और इस तरह से रब करते हुए बढ़िया से हमको इसका छिकले जो हैं गरम-गरम में ही निकाल लेंगे, ठंडा नहीं होने देंगे, क्योंकि अगर ठंडे हो जाएंगे तो ये जो छिकले हैं ना मूंगफली के निकलेंगे नहीं। तो इस तरह से हमें बढ़िया से इसके छिकले को साफ़ कर लेना है। तो ये लीजिए पूरा बढ़िया से छिकले निकल गए हैं। अब इसको हम साफ़ कर लेंगे अच्छे से। तो आप इस किसी छन्ने से इसे छा छान लें, यानी कि साफ़ कर लें। तो मूंगफली रेडी हो गई है। अब हमें क्या करेंगे, ये हमारा जो तिल है वो भी बढ़िया से मतलब ठंडा हो गया है। इसे मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र करके हमें इसे पीस लेना है। तो इस तरह से ऑन ऑफ करके हम पीस लेंगे। लीजिए मूंगफली पीस गई है, यानी कि अब इसे में हमें मूंगफली भी पीस लेना है। तो हमें हमने तिल पीस लिया है, मूंगफली को भी पीस लेंगे इस तरह से। तो ऑन ऑफ करके मूंगफली को भी पीसेंगे, एक साथ में नहीं, ऑन ऑफ करके पीसेंगे, नहीं तो बहुत ज़्यादा पिस जाएगा फाइन। तो ये लीजिए, मूंगफली भी पिस गई है। अब इसे हम इसी में ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसको क्या करना है, हमें फ्लेवरफुल बनाने के लिए हम यहाँ पे ऐड करेंगे। आपके पास अगर इलायची पाउडर है तो इलायची पाउडर ऐड कर दे। यहाँ पे हमने आधी कटोरी ले लिया है देसी कोकोनट। पूरी तरह ऑप्शनल है, लेकिन इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है, तो आप भी डालें। और यहाँ साथ में इलायची पाउडर ऐड कर दें, हमने नहीं डाला है। और बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। देसी कोकोनट का फ्लेवर इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो अब चलिए कढ़ाई की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे हमने गैस पे वापस से वही कढ़ाई चढ़ाई। यहाँ पे हमने गुड़ ले लिया है। तो जैसे है कि हमने एक कटोरी भर करके बड़ी कटोरी लिया था तिल, उसके हाफ हमने लिया था मूंगफली, थोड़ा सा ज़्यादा जैसे 300 ग्राम तक आप ये ले लीजिए गुड़। गुड़ की क्वांटिटी क्या करना है, तीनों में से दोनों में से थोड़ा सा ज़्यादा रखना है, इस बात का आप ध्यान रखिए। और बस थोड़ा सा पानी ऐड के के हमें गुड़ को मेल्ट करना है। बहुत ज़्यादा कोई चाशनी तार वगैरह नहीं चाहिए हमें। आप चाहे तो गुड़ को कट कर भी ले सकते हैं या फिर गुड़ का भूरा भी ले सकते हैं। तो देखिए इसमें बबल्स आने लगे हैं, झाग आने लगा है गुड़ में। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे, मीडियम फ्लेम में पकाएंगे। कलर भी इसका चेंज हो गया है गुड़ का जो है ये कलर, थोड़ा सा हम और इसे मेल्ट कर लेंगे। ये देखिए अब हम क्या करेंगे, गुड़ हमारा मेल्ट हो गया, इसमें झाग भी लगे, फ्लेम को लो कर देंगे, लो एकदम बिल्कुल लो करेंगे। और फिर जो हमने मिक्सअप तैयार किया था बस वो ऐड कर देंगे। मूंगफली और ये सब का मिक्सअप जो हमने तैयार किया था बस वो ऐड कर देंगे। और अच्छे से लो फ्लेम में हमें इसे कुक करना है। तो इस तरह से चला लेंगे पहले। इस बात का ध्यान रखिए फ्रेंड्स, ये रेसिपी बनाने के लिए थोड़े से मोटे वाले तलवे की कढ़ाई यूज़ करें। तो ऐसे हमें चलाते रहना है बराबर, ये देखिए इस तरह से, ताकि जब तक हमें चलाना है जब तक ये कढ़ाई मतलब ये मिक्सअप है जो कढ़ाई ना छोड़ दे, यानी कि ये देखिए इस तरह से। तो मिक्सअप हमारा कंटिन्यू हम इसे चलाएंगे। तो ये देखिए एकदम कुक हो गया है। अब क्या करेंगे, इस स्टेज पे फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे गर्मा ही गर्म हम इस तरह से एक प्लेट में इस तरह से घी लगा लेंगे। आप बटर पेपर भी ले सकते हैं या फिर इस तरह से कोई भी चिकनी चीज़ें ले लें और उसमें इस तरह से हम फैला देंगे इसे। थोड़ा सा इस पर हवा लगने देंगे, बहुत ज़्यादा गर्म है। आप मैं सजेस्ट करूँगी आप बटर पेपर ले लें या कोई पॉलीथीन ले लें, हार्ड पॉलीथीन ले लें। फिर इस तरह से हम पूरा इसमें ऐड कर देंगे और बस हम क्या करेंगे, इसमें हवा लगने देंगे, फैला लेंगे थोड़ा सा। फिर इसके बाद इसका हम रोल तैयार करेंगे इस तरह से। ये देखिए ऐसे हमें बढ़िया से रोल तैयार कर लेना है पतला सा। तो ऐसे बढ़िया से थोड़ा सा गर्म है तो आप, मैं सजेस्ट करूँगी कि आप यहाँ पे बटर पेपर ले लें। तो इस तरह से हमें बढ़िया से रोल तैयार करना है। ये देखिए, और good gajak की जो ये recipe है वो सर्दियों में बहुत ही फ़ायदा करता है, तो आप ज़रूर इसे बनाएं और बहुत ही आसान है इसे बनाना, बहुत ही ज़्यादा और कम मेहनत में बन जाता है और बहुत ही खाने में हेल्दी है।
और ये till good gajak की recipe कोई भी बना सकता है। तो ये लीजिए, मैं बढ़िया से इसे रोल कर लूँगी, बहुत ही अच्छे से चिकना कर लूँगी इसमें।
तो इसे हमें बढ़िया से चिकना कर लेना है। ये देखिए एकदम गोले आकार में इसे हमें शेप दे देना है। ये देखिए इस तरह से। फिर उसके बाद यहाँ पे हमने पिस्ता ले लिया, उससे गार्निश कर लेंगे। तो पहले ऊपर से इस तरह से ऐड करेंगे, फिर सारे जो नीचे गिर रहे हैं ना, तो फिर इसी में हमें रोल कर देना है बढ़िया से, ताकि जो हमारा ये पिस्ता है ना चारों तरफ से लग जाए। ये देखिए इस तरह से हमें हल्के हाथों से पकड़ के, के करना है, क्योंकि गर्म है तो गरम गरम में ही हमको रोल करना है, ताकि सेफ दे देंगे। फिर 10 मिनट बाद इसे हम कट कर लेंगे। बहुत ही सॉफ्ट, मुलायम, बहुत ही अच्छा ये बढ़िया सी बर्फ़ी बन के रेडी हो गई है। तो आप भी सर्दियों में एंजॉय करें, गुड़ तिल बहुत ही फ़ायदा करता है। तो अगर आपको मेरी ये मेहनत पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमें सपोर्ट करिए। ये देखिए इसका लुक कितना सुंदर लग रहा है। तो आप भी इस तरह से बिल्कुल सिंपल आसानी से बना सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक से सब्सक्राइब my channel.